उसमें 49 मुसल्मान थे एक भी RSS बजरेंडल विश्वंदा परिशत का आदमी नहीं था 1925 में RSS बन गई थी 23 साल तक ये मुव्मेंट चला आजादी का उसमें एक भी RSS का आदमी आजादी के मुव्मेंट में हिस्सा नहीं लिया 1942 में जो इनके एक बड़े लीटर है अटल बिहारी वाजपई जी जब ये तहरीक चल रही थी कि अंग्रेजों भारत छोड़ो अभ्यान चल रहा था उस वक्त में आगरा से कुछ लोगों को गिरफ्तार किया गया उसमें अटल बिहारी वाजपई जी भी गिरफ्तार हो गए तो अटल बिहारी वाजपई जी ने कहा कि मैं इस तहरीक का हिस्सा नहीं हूँ मैं तो अंग्रेजों के साथ हूँ मैं अंग्रेजों से जलाई लगना नहीं चाहता मैं आजादी के लगने वालों के साथ नहीं हूँ उन्हों ने एफेडिविट दिया एफेडिविट देने के बाद उनकी जमानत हुई जेल से छोड़ा गया ऐसे ही एक मरतबा आगरा के अंदर अंग्रेजों का अंग्रेज हुकूमत का जंडा जलाया गया जिसमें एक मुसल्मान भाई था एक हिंदू भाई था उनके खिलाफ गवाई देने वाले अटल बिहार इवाजपई थे ये स सेशन कोट का ये जज्जमेंट है उसमें कहा गया जिस आदमी ने इन दोनों के खिलाफ गवाई दी इस बुनियाद पर इनको गिरफ्तार किया गया उस आदमी का नाम अटल बिहार इवाजपई है जो आरसे से तालुप रखता है आज ये लोग हमको परमान दे रहे हैं कि ह हिंदुस्तानी हैं हम देश भक्त हैं वो लोग जिन लोगों ने इस लड़ाई को लड़ा इस मुल्क को आजाद किया आज उनको ये देश द्रोही कहने पर मजबूर है आज उनको ये मार रहे हैं पीट रहे हैं तो ये तो घलत है ये नहीं होना चाहिए और अगर इस तरह क के साथ मैं अपने इस मुल्क में रहना चाहता है अमन के साथ है तो आप उनको प्रेशान कर रहे हैं और parfीट कर रहे हों और ये जो 23 मुकदमें दर्ज हुए हैं हमको इजाजत दी है कि इस मुलक के अंदर हम अपने हिसाब से रहेंगे क्या पहनेंगे यह हमको हक है किस मध़ब को यह हम अपनाएंगे यह हमको हक है किसी की जागीर नहीं है RSS या BJP के लोगों का ये मुल्क नहीं है उनके बाप की जागीर नहीं है ये मुल्क सबका है ये मुल्क हमारा भी है ये मुल्क उनका भी है ये मुल्क सिख का भी है ये इसाई का भी है ये मुस्लिम का भी है ये दलित का भी है ये हिंदू का भी है और सभी की मेहनत के साथ ये मुल्क आजाद हुआ है आज ये ठेकदार बने कौन होते हैं नरंदर मोदी जी के अंदर कर हिम्मत है तो बताएं वो आरेसेस का कौन सा आदमी है वो इस हिंदू परिशत का कौन सा आदमी है जिसने इस मुल्क की आजादी के लड़ाई लड़ी इस म्लकीजादी के लिए जिन लोगों ने पुर्बारी जिये हैं आज आप उनको देश द्रोही कीस सब्द्स हो आज आप उनक소 पाकिस्टाजई पटाते हो आज इसलूश के पाबंदी से आज इसलाम की पाजल्वा करते हैं, आप गाए अगर कोई खाता है, आप उसको उसको कत्ल कर दोगे, एक बच्छी को खत्य के ना, अगर ने की झाएगी, बर्धाश नहीं की जाएगी, इससे कुछ नहीं होता, इनी के लोग तो हत्या कर रहें, इनी के लोग तो मार रहें, इनी के लोग तो भीड में जमा होकर के गतले आम मचा रहें, इस मुल्क आज इन्होंने इतनी नफरत पैदा कर दी इस मुल्क के अंदर वोट के नाते, इस मुल्क के अंदर इतनी नफरत पैदा कर दी, कि आज वो लोगों को किसी एक मख़ब के लोगों को आप मुस्तकिल टार्गेट करते रहो तो यह अच्छी बात पही है इन्ही बातों के साथ मैं अपनी बात को खत्म करता हूं शुक्रिया इस दोनों में से एक को लूँ जग्दिश परदान जी